आईसीएस होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो। कोरोना से डरना नहीं, बचना है। बेरोजगारी से बचना नहीं, लड़ना है। अगर बेरोजगारी आपको तंग कर रही है तो अभी nine eight one two zero zero nine six nine six पर कॉल करके जानकारी लीजिए आप कैसे सरकारी नौकरी पा सकते हैं। बेरोजगारी भारत की कितनी बड़ी समस्या है और बेरोजगारी आपके लिए कितनी बड़ी समस्या है। क्या सच में बेरोजगारी का कोई इलाज नहीं है? एक बात बताऊं, बेशरम और कामचोर लोगों की समस्या है बेरोजगारी। जहां हो वहीं से शुरू करो, पढ़ो, सही दिशा में पढ़ो। आईसीएस 11 साल से सरकारी नौकरी की गारंटी दे रहा है। कोरोना ने भले ही देश की रफ्तार रोक दी हो, पर सरकारी नौकरी की तैयारी की नहीं। आईसीएस होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो।
हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं Babita Tyagi, ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। कल 26 जनवरी थी, इसीलिए मैंने क्लास नहीं ली, कहीं हम लोग कहीं बाहर किसी फंक्शन में गए हुए थे और एक नया टॉपिक हमने स्टार्ट किया था। मंडे को भी कुछ टेक्निकल फॉल्ट रहा, वो क्लास डिलीट हो गई थी, फिर दोबारा से उसको अपलोड कर दिया गया था। तो आज उसी सीरीज़ की सेकेंड क्लास है। हमने नया टॉपिक पढ़ना स्टार्ट किया था। मैंने आपको बताया था कार्ल मार्क्स जो ग्रेट थिंकर थे, बहुत बड़ी एक आइडियोलॉजी को जिन्होंने आगे बढ़ाया। ऐसा नहीं कि इससे पहले ये आइडियोलॉजी नहीं थी, इनसे पहले भी बहुत लोगों ने काम किया था, लेकिन बड़े तौर पर साइंटिफिक तरीके से जिन्होंने सोसाइटी को एक विचारधारा आ, सामने रखी, वो थे हमारे आ, इनका बड़ा रिस्पेक्ट से नाम लिया जाता है कार्ल मार्क्स का। तो कार्ल मार्क्स का बहुत बड़ा योगदान है पूरे वर्ल्ड में। सोशलिज्म की जब भी बात करेंगे तो कई थिंकर्स का नाम, जिनमें रॉबर्ट ओवन हैं, लुइस ब्लैंक हैं, या कार्ल मार्क्स हैं, या इनके खास दोस्त जिनका कि बर्थ भी ऑलमोस्ट बराबर ही है, ये 1818 में जन्मे, वो 1820 में, आप लोगों ने नाम सुना होगा फ्रेडरिक एंगेल्स करके। दोनों अच्छे दोस्त थे और दोनों ने बहुत काम किया वर्कर्स की कंडीशंस को कैसे सुधारा जाए और कैसे इंडस्ट्रियल सोसाइटी में कैपिटलिज्म के दम पे जो खड़ी हुई है शुरुआत में, लेकिन बाद में जहां मेन काम वर्कर्स करते हैं, उनको वर्कर्स की कंडीशन कैसे सुधरे वहां पर रहने के बाद भी, इसके ऊपर खासा काम किया था। तो चलिए इसी से जुड़ी सेकेंड क्लास आज हम लोग स्टार्ट करते हैं और शुरू करते हैं topic socialism in Europe and russian revolution. Russian revolution पे बाद में आएंगे, पहले हमने एक टॉपिक को जो हमने पहली क्लास में पढ़ा उसको जोड़ते हैं। हमने देखा था पूरे वर्ल्ड में एक बड़ी क्रांति जिसने पूरी दुनिया को प्रभावित किया, जो कहाँ हुई थी? फ्रांस में, फ्रांसीसी क्रांति। और इस क्रांति ने 1789 की इस क्रांति ने पूरी दुनिया को तीन शब्दों आ, से परिचित कराया, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का नारा, इक्वलिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, इस तरह के नए विचार इस क्रांति ने दिए। और मैंने उस दिन भी कहा था जब तक आपके सामने कोई चीज़ ना हो तो आप सोच नहीं पाते उस बारे में। जैसे आईफोन का कॉन्सेप्ट आया तभी से लोगों को आईफोन के बारे में सोचने की आ, समझ पैदा हुई। आज से पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले किसको पता था आईफोन नाम की कोई चीज़ होगी। ऐसे ही यहाँ से पहले, इस क्रांति से पहले समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व के बारे में कभी लोगों ने खुल के सोचा ही नहीं था। पर क्योंकि अब इस क्रांति ने एक एग्जाम्पल सेट कर दिया तो लोग इस चीज़ की डिमांड करने लगे कि हमें आज़ादी चाहिए, हमें लिबर्टी चाहिए, हमें इक्वालिटी चाहिए। तो इस तरह के विचार पूरी दुनिया में घूमने लगे और उसका ये असर हुआ कि जगह जगह रहने वाले मजदूरों ने, किसानों ने, क्योंकि हमने देखा था फ्रांस में भी थर्ड एस्टेट के लोग, जिसमें कि गरीब किसान थे, सर्वेंट्स थे, पीजेंट्स थे, बिजनेसमैन थे छोटे टाइप के, उन सब ने क्रांति की थी। तो ऐसे ही दुनिया भर के मजदूरों ने, किसानों ने धीरे धीरे इन विचारों को अपनाना शुरू किया। और उसी सीरीज में हमने तीन अलग तरह के विचार, तीन अलग तरह की विचारधाराएं देखी थी। अगर आपको याद हो, रेडिकल्स के बारे में बात हुई थी, लिबरल्स के बारे में बात हुई थी और कंजर्वेटिव्स के बारे में बताया था। लिबरल्स उदारवादी, जिनका कहना था कि हर तरह से इक्वालिटी आए, सब रिलीजन्स को बराबर इज्जत मिले और एक चुनी हुई सरकार बने और कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, लॉज के अकॉर्डिंग देश चले, जुडिशरी की स्थापना की जाए जो किसी के दबाव में काम ना करे। लेकिन बस एक कमी उनमें थी, वो डेमोक्रेट्स से अलग थे, क्योंकि डेमोक्रेसी में सब लोगों को इक्वली ट्रीट किया जाता है, लेकिन लिबरल्स में औरतों को तो बिल्कुल अनदेखा किया, आदमियों में भी जिनके पास प्रॉपर्टी थी सिर्फ उन लोगों को वोट डालने का अधिकार मिला था। ये लोग वो थे जो थर्ड एस्टेट के थोड़ा रिच कल्चर को बिलोंग करते थे। फिर हमने रेडिकल्स को देखा था, आमूल परिवर्तन की इच्छा करने वाले, तुरंत से सिस्टम में बदलाव चाहिए। ये थर्ड एस्टेट के थोड़े गरीब तबके के लोग थे और ये तुरंत से बराबरी की बात करते थे, ये औरतों आदमियों की सबकी बराबरी की बात पर काम करते थे। हमने कंजर्वेटिव विचारधारा देखी थी जिनका कहना था जो चल रहा है जैसा चल रहा है सदियों से इसको चलाए रखें, पर धीरे धीरे उनकी समझ में आ गया था कि अगर फ्रांस में बदलाव आ गया है तो दुनिया में बदलाव आएगा और उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया था। बस उनकी कंडीशन ये थी कि आप उनकी पुरानी चीज़ों की रिस्पेक्ट ना भूलें, चीज़ें बदलें लेकिन बहुत धीरे धीरे ज़रूरत के अनुसार बदलें, सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ों को धीरे धीरे ग्रेजुअल प्रोसेस के थ्रू बदला जाए और अचानक से उथल पुथल सोसाइटी में, समाज में ना मचे। तो ये तीन तरह की विचारधाराएं थी। धीरे धीरे हम देखते हैं बहुत सारे लोगों ने अलग अलग विचार रखे और आगे जाके इन्हीं लोगों के कारण फिर एक सोशलिज्म नाम की विचारधारा ज़्यादा सुप्रीम स्टेज पे पहुंच जाएगी।
जब भी सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट बात की जाती है तो सबसे बड़ा नाम दिमाग में उभरता है कार्ल मार्क्स का, जो जर्मनी के थे, 1818 में जन्मे। लेकिन इनसे पहले अगर हम देखें हिस्ट्री में नाइन्थ क्लास में, तो चार लोगों का नाम इन्होंने दिया है socialism in europe की बात करते वक्त। और ये चार नामों में एक मैंने आपको बताया था ब्लैंक के हैं, एक रॉबर्ट ओवन है, और एक है ही कार्ल मार्क्स, और एक इनके दोस्त फ्रेडरिक एंगल्स। इन लोगों ने जो बातें की ना, इन्होंने कहा, अगर मैं कार्ल मार्क्स को मेन फोकस करूं तो कार्ल मार्क्स ने कहा कि जब तक इंडस्ट्रियलाइजेशन, मैंने आपको बताया था इंडस्ट्रियल क्रांति, औद्योगिक क्रांति हो गई थी और किस तरह लोग गांव से भाग आए थे शहरों की तरफ कि हमें रोजगार मिलेगा, कैसे छोटे-छोटे दड़बे जैसे घरों में वो रहते थे, ना टॉयलेट की प्रॉपर सुविधा थी, सैनिटेशन के नाम पे कुछ नहीं था, पीने के पानी की बड़ी किल्लत थी, और कैसे छोटे-छोटे कमरों में उनका बस जीवन 15-16 घंटे काम करना, हार्डली 5-7 घंटे उनको सोने के मिलते थे। बहुत बुरी से हालात थे। यानी क्रांति तो आ गई थी, उद्योग धंधों में क्रांति आई, लेकिन लोगों की स्थिति बद से बदतर हो गई थी। और उसी दौर में फिर हम देखते हैं थिंकर्स कुछ नई-नई विचारधाराएं देते हैं, जिनमें विचारधाराओं का सबसे ज़्यादा प्रभाव आके दिखाई देता है रशिया में। तो रशिया में जिन लोगों के विचार ज़्यादा आगे बढ़े उनमें सबसे बड़ा नाम है कार्ल मार्क्स का। कार्ल मार्क्स का क्या कहना था? कार्ल मार्क्स सोशलिज्म के सबसे ज़्यादा बड़े प्रवर्तकों में से एक नाम है। इनका कहना था जब तक इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की अगर बात कर रहे हैं तो ज़्यादातर प्रॉपर्टी जो इंडस्ट्रीज खड़ी की हैं ये इंडिविजुअल लोगों ने, जिनके पास बहुत सारा पैसा था, जो पूंजीपति थे या मान लीजिए जो कैपिटलिस्ट थे, इन्होंने खड़ी की हैं। कोई भी आदमी, चाहे आप हैं चाहे मैं हूँ, जब प्राइवेट कोई अपना काम करता है तो हंड्रेड परसेंट उस काम में वो मुनाफा देखता है। कोई भी है, इसमें सब लोग आ गए। अंबानी अडानी के अलावा अगर आप अपने आप से भी देखें, आप कोई छोटा मोटा काम करते हैं, मान लीजिए आप एक दुकान ही खोलते हैं, तो दुकान खोलते टाइम भी आपके दिमाग में एक चीज़ रहती है, मुझे प्रॉफिट कमाना है। देखिए कोई भी अपना काम धंधा करेगा तो ऑब्वियस सी बात है प्रॉफिट के लिए ही करेगा। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में लगभग लगभग जितनी इंडस्ट्रीज खड़ी हुई थी ये उन लोगों ने की थी जिनके पास अथाह पैसा था और वो पैसे से पैसा कमाना चाहते थे। उन्होंने बड़े-बड़े बिजनेस चलाए जिनमें उन्होंने बहुत सारे वर्कर्स को काम दिया, वर्कर्स ने काम किया जिससे प्रोडक्शन बहुत बढ़ा और इन बड़े-बड़े लोगों को मुनाफा हुआ। लेकिन वो मुनाफा सारा इनकी जेब में गया। वर्कर्स को क्या मिला? उनकी तनख्वाह। तनख्वाह पे एक साल दो साल तो ठीक था, लेकिन जिंदगी भर उसी तनख्वाह पे वो काम करते रहेंगे और इन लोगों की प्रॉपर्टी लगातार बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। इस विचारधारा को मार्क्स कहते थे कि ये ठीक नहीं है। और कार्ल मार्क्स का कहना था कि जिन लोगों ने प्रोडक्शन में हेल्प की है, जो मजदूर हैं, जो वर्कर हैं, इन लोगों को प्रॉफिट का एक प्रतिशत मिलना चाहिए, मतलब इन लोगों का अधिकार होना चाहिए मींस ऑफ प्रोडक्शन पर, जो उत्पादन के साधन हैं। और इनका ये कहना था कि अगर मजदूरों को अपने हालात बदलने हैं, मजदूरों को अपनी स्थिति बदलनी है, तो उन्हें एक नए तरह का सिस्टम खड़ा करना पड़ेगा। और उन लोगों को, ये जो बड़े-बड़े कैपिटलिस्ट है ना, पूंजीवादी, इन सबको हटा के एक नई तरह के सिस्टम, एक नई तरह की सोसाइटी बनानी पड़ेगी जहां मींस ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन के साधनों पर पूरी सोसाइटी का हक होगा और सब साझे की सोसाइटी, अ, सा, ये साझे के साधन होंगे। तो इस तरह की विचारधारा कुछ इनकी थी और इन्होंने कम्युनिज्म को बहुत आगे बढ़ाया। सोशलिज्म एक रास्ता है जिससे कम्युनिज्म तक जाने का इनका टारगेट था। तो अब इसको आगे पढ़ते हैं कि जो टॉपिक है, जो हेडिंग है हमारी आज की, ये है हमारी सेकेंड हेडिंग। एनसीईआरटी से जब हम पढ़ेंगे तो सेकंड हेडिंग है the russian revolution, इसी को पढ़ेंगे आज। चलिए, ये पिछला टॉपिक था जो बता दिया, आज हम शुरू करते हैं रूसी क्रांति, russian revolution. नाइन्थ क्लास का सबसे टफ टॉपिक मानते हैं बच्चे इसको, और ये समझ में नहीं आता क्योंकि इसमें बहुत बड़ी बड़ी सी बातें हैं। तो चलिए देखते हैं क्या कहती है russian revolution. इसकी शुरुआत इन्होंने की है रशियन एम्पायर से। सबसे पहले एक राजा की पिक्चर दिखाई गई है जो यहाँ का राजा था, और यहाँ पे जो राजा है इसका नाम के आगे ये लिखते हैं, टी लिखते हैं लेकिन बोलते नहीं हैं, इसको बोलते हैं सार, एस ए आर करके इसको प्रोनाउंस करना, बल्कि जेड ए आर करके, लेकिन, अ, टी लिख के साइलेंट में सार। ये राजा के नाम के आएगा, नाम के आगे आता है, नाम है इसका निकोलस सेकंड। तो सार निकोलस सेकंड ये राजा है, बहुत बड़े महल में रहता है। भैया राजा है तो बड़ा अमीर तो होगा ही। इसके महल का नाम है द विंटर पैलेस, ये इसके राजमहल का नाम है विंटर पैलेस। आराम से अपना राजशाही जीवन जी रहा था, सब कुछ बहुत बढ़िया था। उस टाइम का रूस बहुत बड़ा था। कुछ प्रॉब्लम है? ठीक चल रहा है। उस टाइम का रूस बहुत बहुत बड़ा था। जैसे आज अगर मैं कहूँ ना यूरोप के मैप पे, तो आप फिनलैंड की स्थिति आपको पता होनी चाहिए अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। फिनलैंड, लातविया, लिथुआनिया, अजरबैजान, देखो सेंट्रल एशिया का हिस्सा, और बेलारूस, मिन्स्क, मॉस्को, ये पूरा एरिया यानी यूरोप का एक बहुत बड़ा हिस्सा और मध्य एशिया का, का भी हिस्सा, जॉर्जिया और ये जितने इलाके थे ना सारे सेंट्रल एशिया के बड़े बड़े, ये भी उस टाइम यूएसएसआर के पास थे। तो यूएसएसआर जो बाद में जाके बना, पहले तो वो रूस ही था, रूस का एक बहुत बड़ा एम्पायर था, एक बहुत बड़ा यहाँ के राजा का साम्राज्य था। राजा का नाम मैंने क्या बताया, सार निकोलस सेकेंड। तो उस पूरे साम्राज्य में खूब पैसा था भाई, ठीक ठाक सा देश था। यहाँ के 85% लोग खेती करते थे। इसको ध्यान से सुनना आप, कहानी अगर यहाँ से समझ में आ गई तो बहुत आसानी से क्रांति क्यों हुई ये समझना जरूरी है। 85% रशियन एम्पायर के जो लोग थे वो खेती करते थे, मतलब एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थे, कृषि प्रधान देश था ये। और यहाँ पे ना अगर धर्म की बात करूँ तो ज़्यादा चलता था ऑर्थोडॉक्स जो क्रिश्चियनिटी की शाखा थी वो, लेकिन इसके अलावा यहाँ पर आपको प्रोटेस्टेंट भी मिल जाएंगे, आपको यहाँ कैथोलिक जो क्रिश्चियनिटी को मानते हैं ये भी मिलते थे। मुस्लिम्स का भी समुदाय था यहाँ और बुद्धिस्ट भी थे, हिंदू नहीं थे, मुस्लिम थे, बुद्धिस्ट थे और आपको कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट ये दोनों शाखाओं के जो क्रिश्चियनिटी को मानते थे ये लोग थे। तो ये मान के चलिए कि कई सारी कम्युनिटी एक साथ रहे, कई सारे धर्म के लोग यहाँ रहते थे। मेजॉरिटी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने वालों की थी। यहाँ का राजा था और बहुत बड़े हिस्से का वो मालिक था, पूरा एम्पायर था उसके पास, और उसकी 85% आबादी खेती करती थी। ठीक है, अब इस खेती करने वालों में आप ये मान के चलो इतने बड़े हिस्से में 85% लोग अगर खेती करते हैं, भाई ज़मीन तो ज़्यादा है ही, इसका मतलब यहाँ प्रोडक्शन काफ़ी होता होगा। ये प्रोडक्शन से अपनी नीड तो पूरी करते ही करते थे, उस टाइम पे ये एक्सपोर्ट कर देते थे। भाई जब चीज़ ज़्यादा होगी तो आदमी क्या करेगा, बाहर भेज देगा। तो इतना बड़ा एम्पायर है, उसका पेट भी भरते थे और बाहर तक भी फूड ग्रेन्स को ये भेज देते थे। आज भी आप देखो रशिया में एग्रीकल्चर की जितनी चीज़ें हैं, चाइना इंडिया के बाद आपको रशिया हेरफेर में, अमेरिका के हेरफेर में मिल जाएगा। तो प्रोडक्शन में आज भी ये काफ़ी, ज़मीन भी तो बहुत ज़्यादा है ना इसके पास। तो उस टाइम तो 85% लोग यहाँ खेती में इन्वॉल्व थे। कारण जो मैं बातें कर रही हूँ ना, ये 1905 से 1914 के बीच में है, या मान लीजिए 1800 के एटीज़ के हेरफेर से 1914, यानी 30-40 साल के इतिहास को हम पढ़ रहे हैं, ये मान के चलिए। इस दौर में कोई साइंटिफिक, कोई बहुत ज़्यादा ऐसे कोई तो था नहीं कि भाई कोई इंजीनियर, डॉक्टर या आर्किटेक्ट या ये सब बनते थे। तो लगभग लोगों के पास खाने कमाने के दो ही साधन थे, या तो खेती कर लो या फिर फैक्ट्री में मजदूरी और ये सब कर लो, और तो कोई साधन नहीं था। तब इतनी सारी ज़रूरतें नहीं थी समाज की, तो चीज़ें भी नहीं बनती थी, नौकरियां भी नहीं थी। ये नौकरियों के दौर तो अब आए हैं ना, जब ज़रूरतें पड़ने लग गई। तो ज़्यादातर लोग खेती करते थे, अपनी नीड पूरी करते, अपने खाने का उगाते और जो एक्स्ट्रा होता उसको ये एक्सपोर्ट करते। बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन धीरे धीरे अगर देखें इस देश में अब खेती करेंगे तो आप सोचो मशीनें चाहिए। भाई खेती अगर आप रोज़ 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 कर रहे हैं तो आपको लगता है ना खेती में भी चीज़ें होनी चाहिए, मशीनें होनी चाहिए, साइंस का यूज़ खेती में भी तो करेगा ना आदमी। तो धीरे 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 यहाँ पे कुछ पॉकेट्स डेवलप होने लग गई। जैसे रशिया एक बहुत बड़ा एम्पायर था, इसके कुछ हिस्सों में खासकर दो का नाम दिया गया है, एक तो आज इसकी राजधानी है मॉस्को, आप जानते हैं मॉस्को में, और एक सेंट पीटर्सबर्ग। ये दो बड़े शहर थे, मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग। सेंट पीटर्सबर्ग, इन दो इलाकों में इंडस्ट्रीज का बोलबाला था। लेकिन इतने बड़े रशिया में आप खुद सोचो 85% लोग अगर खेती करते हैं तो इंडस्ट्रीज में तो थोड़े से ही लोग होंगे, क्योंकि उतनी जनसंख्या बची नहीं है। भाई उनमें बच्चे भी तो थे, औरतें भी तो थी, तो बहुत थोड़े से लोग थे जो इन पॉकेट्स में एक्टिव थे, जहाँ पे इंडस्ट्रीज कंपैरेटिवली ज़्यादा थी, बाकियों में तो ना के बराबर थी। तो दो इलाकों में इंडस्ट्रीज खड़ी की गई थी, एक मॉस्को में और एक सेंट पीटर्सबर्ग में। लेकिन ये बहुत बड़े लेवल पे नहीं थी, कोई ऐसा नहीं था कि भी बहुत पूरा लोग बागों को काम मिलता था। ठीक है, इंडस्ट्रीज चल रही थी, लेकिन बाकी अगर देखें, मेन अगर रशिया को देखें तो सब लोग खेती करते थे पूरे रशिया में। इन दो पॉकेट्स को छोड़ दो, मॉस्को और पीटर्सबर्ग में। ठीक है, अब जो लोग ये इंडस्ट्रीज में काम करते थे ना, इनकी टक्कर में जो खेती करते थे, खेती से जुड़े जो लोग थे, यहाँ छोटी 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 बहुत सारी चीज़ें चलती थी और कारीगर होते थे, जैसे हस्तशिल्पी है जिसको हम कहते हैं क्राफ्ट्समैन, वो लोग घरों में ही छुटपुट छुटपुट सी अपनी, मान लीजिए कोई कार्यशाला वर्कशॉप बनाई और वहाँ सामान बनाते थे। जैसे अपने यहाँ नहीं है, देखो लोहे के सामान फैक्ट्रीज इंडस्ट्रीज में बनते हैं, लेकिन लोहार भी तो काम करते हैं ना। इसी तरह से यहाँ भी कारीगर थे। और कहते हैं कि एक टाइम था जब इंडस्ट्री का सामान तो बहुत ही कम यूज़ होता था, ज़्यादातर क्राफ्टमैन या कारीगर ही लोगों की ज़रूरत के सामान बना लिया करते थे। यानी मिलजुल के पूरा समाज जो था वो किसी तरह ठीक ठाक चल रहा था, खेती पे ज़्यादा काम था। अगर मैं इसको कंपेयर करूं इस टाइम के फ्रांस से, जहाँ की रिवॉल्यूशन हो गई, सारा चेंज हो गया, और उस टाइम के जर्मनी और फ्रांस और आसपास के देशों से, तो वहाँ आबादी का 40 से 50% लोग खेती करते थे, जबकि अगर रूस को हम देख रहे हैं तो 85% लोग खेती कर रहे हैं। इसका मतलब यहाँ खेती पे जोर ज़्यादा है, तभी इंडस्ट्रीज़ का ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ। अगर हुआ भी है तो मेनली दो ही पॉकेट्स में हुआ है। धीरे धीरे यहाँ पे ना इंडस्ट्रीज बढ़ती जाएंगी। कैसे? 1890 का दौर आएगा, 1890 का, और यहाँ पे रेलवे, जो रेलवे है ना, रेलवेज, इसका एक्सपेंशन होगा। जब ये एक्सपैंड होगा, यानी जगह जगह रेलवे के ट्रैक बिछाए जाएंगे। बहुत बड़ा है रशिया, आज भी आप देखिए एरिया में नंबर वन रशिया है, और आज का रशिया तो उसके टाइम के मुकाबले बहुत छोटा है, क्योंकि अब तो बहुत सारी कंट्रीज इनसे अलग हो गई ना, लेकिन उस टाइम पे तो पोलैंड तक के हिस्से पे इनका कब्जा था। तो देखो आप यूरोप का कितना बड़ा हिस्सा इनके कब्जे में था भाई, लिथुआनिया, लातविया, एंटोनिया सारे इन्हीं के तो थे, अजरबैजान तक कितना लंबा चौड़ा हिस्सा। तो अगर देखें तो आज भी ये बड़ा है, उस टाइम कितना बड़ा रहा होगा। जब यहाँ कनेक्टिविटी के लिए रेलवे के ट्रैक बिछाए गए, तो रेलवे के ट्रैक का फायदा क्या होगा, अब खेती का सामान इंडस्ट्री तक ले जाना आसान होगा। तो बाहर से लोग जो होते हैं ना, जो विदेशों के लोग होते हैं, वो सोचते हैं यार हम कहाँ अपने पैसे, किसी के पास ज़्यादा पैसा है तो वो क्या करता है, दूसरे देश में इन्वेस्ट कर देता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट का आपने नाम सुना होगा, जो विदेशी लोग किसी दूसरे देश में पूंजी लगाते हैं, विदेशी पूंजी निवेश जिसे कहते हैं। तो यहाँ पे फॉरेन फॉरेन इन्वेस्टमेंट होने लग गया। अब बाहर के देश आके अगर पैसा लगा रहे हैं इंडस्ट्रीज में, तो जैसे हमारे देश में नहीं कितनी सारी एमएनसीज हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज, आप गुड़गांव को देखो कितनी एमएनसीज हैं, दुनिया भर के लोगों को काम देती हैं। तो इस तरह अब यहाँ एमएनसीज आ जाएंगी उस टाइम के अगर बात करूं, क्यों आ जाएंगी? क्योंकि यहाँ पे रेलवे एक्सपैंड हो गया, एरिया बहुत बड़ा था और कच्चा माल भी काफ़ी होगा क्योंकि खेती करते हैं, खेती से कच्चा माल इजीली मिलता है। तो यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट हुआ और दुनिया भर के विदेशी अमीर लोगों ने यहाँ इंडस्ट्रीज लगानी स्टार्ट कर दी। अब इंडस्ट्री लगेंगे तो आप देखो जो किसान हैं और उनके पास ज़मीन नहीं है, वो किसी के पास लेबर के रूप में काम करता है, तो वो सबसे पहले सोचता है कि यार मुझे इस लेबर उससे छुटकारा मिले, मैं कहीं जाके नौकरी कर लूँ। तो बहुत बड़ी आबादी में एक हिस्सा ऐसा भी तो होगा ना जो लैंडलेस लेबर होंगे, वो लोग अब अपने अपने इलाके छोड़ के और इन इलाकों की तरफ भागेंगे जहां इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, जहां इंडस्ट्रीज खड़ी हो रही हैं। 1914 तक कहते हैं आते आते इस देश में औरतें भी प्रतिशतता में लगातार फैक्ट्रीज की तरफ बढ़ती चली गई। और ऐसा लिखा हुआ है 1914 यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के आते आते 31% फीमेल, अ, जो टोटल काम थे ना, काम करने वाले यहाँ पे फैक्ट्री में मजदूर, उनमें 31% औरतें थी। तो देखो औरतें भी कितनी स्पीड से इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज यानी मजदूरों की टोलियों में एक बड़ा अनुपात अब औरतों का भी दिखने लग गया। कहाँ तो 85% लोग आदमी औरत सारे खेती कर रहे थे और कहाँ विद इन 10 ईयर्स ये सारा बदलाव हो गया। 1890 में सारे थोड़े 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 चेंजेस स्टार्ट हुए और 1900 आते आते सब कुछ बदला मिला। और जहाँ सिर्फ वो दो शहर थे ना, मॉस्को और पीटर्सबर्ग, अब ये पूरे रशिया में जगह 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 इस तरह की पॉकेट्स डेवलप होने लग गई। तो जब ये पॉकेट्स डेवलप हुई तो बहुत लोग खेती बाड़ी का कामकाज छोड़ के लैंडलेस या जो म, बहुत पिछड़े और गरीब टाइप के लोग थे वो उठ उठ के शहरों में आ गए। अब शहरों में आ गए तो शहरों में उन्होंने काम धंधा स्टार्ट किया। जब बहुत स्पीड से इस तरह से लोगों की संख्या कहीं बढ़ती है ना, तो वहां पे आप ये मान के चलो कोई एक्सप्लॉयटेशन भी बढ़ता है। अब जो लोग गांव से उठ के आ रहे थे उन लोगों को बहुत सारी तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि एकदम से आप जहां जाएंगे तो वहां सोचिए घर नहीं है, वहां सैनिटेशन नहीं है, पीने का पानी नहीं है, बसने की सही जगह नहीं है, तो दिक्कत होगी होगी। और एक और चीज़, यहाँ जो फैक्ट्रीज में काम कर रहे थे ना लोग, उन लोगों में आपस में डिवीजन था। जैसे फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूरों में भी, जो फैक्ट्री मजदूर थे ना, इन्होंने आपस में भी एक तरह का डिवीजन, अ, देखने में मिलता था। और ये डिवीजन इनकी ड्रेस में था, इनके मैनर्स में था। कैसे? ये खुद लिखा हुआ है किताब में, एनसीईआरटी में, कि जो मजदूर फैक्ट्री में मेटल वर्क करते थे, मेटल वर्क मतलब जो धातु का काम करते थे, जैसे किसी को लोहे से जुड़ा काम आता है, आयरन एंड स्टील कंपनी में किसी को ऐसा काम आता है जो कि बहुत स्किल की डिमांड करता है। सारे काम बराबर नहीं होते ना, झाड़ू पोछा लगाना और मेटल वर्क करना जमीन आसमान का अंतर है। मेटल वर्क में आपको स्किल चाहिए, आपने ट्रेनिंग ले रखी हो तो ही आप कर सकते हैं। झाड़ू पोछे में आपने स्किल किसी चीज़ की जरूरत नहीं है, ना ही आपको ट्रेनिंग की जरूरत है। तो जितने मजदूर थे ना, उन मजदूरों में भी हायरार्की थी और सबसे ऊपर नंबर वन अपने आप को साहब की तरह समझते थे या एरिस्टोक्रेट मानते थे मेटल वर्कर्स। जो बाकी लोग थे वो इनसे नीचे गिने जाते थे। इनके, अ, रहने का तरीका, इनके खाने का, बातचीत का, हर चीज़ में दिखता था कि इनमें भी डिफरेंस है, इनके हर चीज़ में डिफरेंस नज़र आता था वर्कर्स में। तो फैक्ट्री में मजदूरों में एक तरह से हायरार्की थी, लेकिन इन सब के बावजूद भी इनमें यूनिटी थी। और कभी ज़रूरत पड़ती ना तो ये इकट्ठे हो जाते थे जब स्ट्राइक करनी पड़ती। स्ट्राइक समझते हैं ना आप, टू स्टॉप वर्क, काम रोकना है तो फिर कोई मेटल वर्कर, कोई, अ, नीचे वर्कर नहीं है, सब इकट्ठे हो जाते। तो ये कितनी अच्छी बात थी कि इनमें डिवीजन होते हुए भी यूनिटी थी। कहाँ के मजदूरों में दिख रहा है ये जो काम कर रहे हैं, रशिया, अ, में मजदूर, जो अभी नई उभरे इलाके हैं। पहले तो सिर्फ दो ही मेन पॉकेट थी, मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग, लेकिन अब नई नई जगह उभरने लग गई थी और वहां मजदूर जाने लग गए थे। मजदूरों में डिवीजन है, डिफरेंस है, लेकिन फिर भी उनमें एकता है। ठीक है, ये हुई मजदूरों की बात।
इसके साथ हम बात कर लेते हैं। अच्छा, अब इन मजदूरों का ना, इन फैक्ट्रीज में जब भी कभी क्रांति और इस तरह की चीज़ें होती है, उसके पीछे कारण होता है एक्सप्लॉयटेशन। जब किसी का बहुत ज़्यादा शोषण होगा ना, तो वो क्रांति करने की सोचेगा। अब ये मजदूर क्रांति क्यों करेंगे, क्योंकि अभी तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। इन फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में इन मजदूरों का धीरे धीरे करके शोषण बढ़ता जाएगा। कैसे बढ़ेगा शोषण? इन लोगों के काम के घंटे जब देखें ना, तो एक एक मजदूर 10 से 15 घंटे दिन के काम कर रहा था। कहते हैं जो ये कारीगर थे ना, ये तो 15-15 घंटे प्लस का काम करते थे और 10 से 12 घंटे तो फैक्ट्री में भी काम करता था मजदूर। सोचो दिन के 15-16 घंटे कोई आदमी काम करेगा। आज अगर हम देखें इंडिया में कोई भी आदमी मैक्सिमम 8 घंटे काम करता है, और ये मजदूर हैं, ये कोई जाके वहाँ चेयर पे नहीं बैठेंगे, ये पूरे दिन काम करेंगे, पूरा दिन इनको फिजिकल वर्क करना है। तब मेंटल वर्क थोड़ी थे इतने ज़्यादा, फिजिकल वर्क थे सारे, मशीनें भी इतनी एडवांस्ड नहीं थी, तो पूरे दिन काम में लगा रहता था एक आदमी 15 से 16 घंटे। आप सोच के देखो ज़रा, 15-16 घंटे मतलब आज से दुगना काम करना पड़े, और वेजेस थी बहुत कम। तो एक बहुत बड़ी दिक्कत थी कि इनका शोषण हो रहा था। पहली चीज़, काम के घंटे बहुत ज़्यादा थे। दूसरा, इन लोगों को जो वेजेस मिलती थी, जो पैसा मिलता था, वो बहुत ही कम था, बहुत ही कम। इतना भी नहीं था कि ये अपने परिवार को गांव से उठा के यहाँ ले आते। भाई ये तो खुद तो भाग आए, लेकिन इनके पास इतना पैसा नहीं है नौकरी करके कि इनके बीवी बच्चे भी इनके पास आके रह सकें। तो इन लोगों को रहने के लिए कोई सिस्टम ही नहीं था। इनके सोने की पता है क्या जगह हुआ करती, डॉर्मेट्री बना रखी थी, ऐसे बड़े बड़े से हॉल, इसमें ऐसे बेड बिछा दिए थे और ये ऐसे आके यहाँ खुले बस यूं बेड पड़े हुए थे, इन पे सोना होता था। ऐसे ही फिर यहाँ एक लाइन बेड की, यहाँ एक लाइन यहाँ, ये डॉर्मेट्री थी। तो एक शिफ्ट 15 घंटे की करके आता मजदूर, आके नहाता धोता खाता और फिर बस उसको सोना ही है, क्योंकि अगले दिन फिर उसकी शिफ्ट शुरू होनी है। शिफ्ट में काम होता था, कोई रात की पाली में मजदूरी करते, ये वर्किंग करते, कोई सुबह की पाली में। तो बड़ा ख़राब सा इनका स्ट्रक्चर था, इनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। अब उस एक्सप्लॉयटेशन के खिलाफ आगे जाके जब ये आवाज़ उठानी सीखेंगे तो कैसे सोशलिज्म का एक बैकग्राउंड तैयार हो रहा है, वो सब समझना ज़रूरी है। तो इनका शोषण हो रहा है, काम बहुत ज़्यादा है और इनका वेजेस बहुत कम है। तीसरा, जो इनकी कार्यस्थल जो जगह है ना जहाँ ये काम करते हैं, उसकी परिस्थिति बहुत दयनीय है। परिस्थितियाँ, अब जैसे मैंने डॉर्मेट्री बनाई ना, यहाँ ठंड से बचने का साधन है ज़्यादा कुछ, ना यहाँ गर्मी से बचने का साधन है। मतलब एक बस ये मान लो कि वो बेचारे भूखे मर रहे थे, किसी तरह उठ के वो यहाँ आए थे, ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी इस आस में, लेकिन यहाँ भी उनके जीवन में ज़्यादा कोई बदलाव नहीं आया। सोलह-सोलह घंटे, पंद्रह-पंद्रह घंटे काम करके इकट्ठे लंगर टाइप में खाना मिलता था, वहाँ खा लेते थे, और फिर सोने के लिए जगह नहीं, परिवार की कोई जगह नहीं। तो ऐसे में जीवन कैसा बन जाएगा? आदमी मशीन थोड़ी है, आदमी के अंदर इमोशंस हैं, आदमी को अपना घर परिवार, भाई जिसके लिए कमा रहा है उनको वो देख भी नहीं पाता सालों साल। तो एक बड़ा शोषण से भरा हुआ सा समाज यहाँ धीरे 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 करके कन्वर्ट होने लग गया। पहले ये एग्रीकल्चर में थे तो परिवार के पास तो थे, लेकिन अब ये शहरों में जाके बसने लग गए हैं। वहाँ शहरों में क्योंकि कुछ भी नहीं है तो जो मिल रहा है उसमें ही इनको अपना गुजर बसर करनी पड़ेगी। ये इनका लाइफस्टाइल था। ठीक है, औरतों के बारे में बता दिया मैंने आपको, ये बता दिया। अब ये इकट्ठे हो जाते थे, इनमें ये अच्छी बात थी कि ये इकट्ठे हो जाते थे।
और इसके बाद ये सब तो था शहर का सीन। शहर के साथ साथ अब सब लोग तो शहर नहीं थे ना, बहुत लोग तो अब भी गांव में थे। गांव को बोलते हैं कंट्री साइड। कंट्री साइड इस टाइम गांव में क्या चल रहा था? गांव में लोग वैसे ही हैं जैसे पहले थे, ज़्यादा कुछ नहीं बदला। पहले हमने फ्रांस के टाइम पढ़ा था कि खेती किसान करते थे, लेकिन ज़मीन आपको याद है वहाँ पे एस्टेट वन और एस्टेट टू की थी, या तो चर्च के पास थी, सिक्सटी परसेंट लैंड तो चर्च और नोबिलिटी के पास थी। सेम वही स्ट्रक्चर यहाँ भी था। यहाँ क्राउन की, क्राउन मतलब सार निकोलस सेकेंड, इसकी ज़मीन थी या तो, या चर्च की थी या नोबिलिटी की थी। यहाँ ज़मीन पर, मैक्सिमम ज़मीन पर आप सोचो पचासी परसेंट लोग खेती करते हैं, लेकिन उसमें से ज़मीन के नाम पे मुट्ठी भर लोग हैं बस जिनकी अपनी ज़मीन है। अदरवाइज ज़मीन या तो चर्च की है या क्राउन की, जो भाई राजा है उसकी, और या फिर नोबिलिटी की, जो राजशाही परिवार के हैं। यानी आम आदमी जो खेती करता है वो तो उनकी दया पे निर्भर है, क्योंकि ज़मीन तो उनकी है। तो बड़े दुखी थे लोग। एक बात। दूसरी बात, यहाँ जो किसान थे ना, ये नोबिलिटी से बहुत चिढ़ते थे। क्यों क्यों चिढ़ते थे? क्योंकि इनके यहाँ की नोबिलिटी अच्छी नहीं थी, वो कभी किसानों के फ़ायदे के लिए कुछ करती ही नहीं थी। आ, फ्रांसीसी क्रांति में हमने पढ़ा था नोबिलिटी के एक दो आदमी थे। देखो सेकंड एस्टेट के कुछ लोगों ने भी थर्ड एस्टेट के फेवर में काम किए थे, कुछ लोगों ने, कुछ एक नाम भी थे, दो तीन नाम वहाँ। वहाँ प्रीस्ट भी एक आधा अच्छा था जो कहता था थर्ड एस्टेट को परेशान कर रहे हैं हम लोग, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। यानी वहाँ के लोगों के मन में फर्स्ट और सेकेंड एस्टेट के प्रति उतनी नफरत नहीं थी जितनी आप यहाँ के किसानों में देख रहे हैं। यहाँ के किसान बहुत चिढ़ते थे नोबिलिटी से, क्योंकि उन्हें लगता था कि नोबिलिटी हमारे बीच में से नहीं है। और ये सच भी है कि जो रशिया की नोबिलिटी थी ना, जो यहाँ के राजशाही वंश से जुड़े लोग थे या जो कुलीन तंत्र के लोग थे, ये कहीं ना कहीं सार के तलवे चाट के ही अमीर बने थे। और ये हमेशा ये सोचते थे कि भाई राजा के प्रति हमें समर्पित रहना है, चाहे हमें किसानों को पीटना पड़े, मारना पड़े, उनको एक्सप्लॉइट करना पड़े, हम सार को खुश रखें। तो किसानों के साथ इनके रिश्ते अच्छे नहीं थे। और 1905 आते आते जब खूनी रविवार की हम बात करेंगे, आ, ये जो किसान थे ना, ये इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके थे कि ये मर्डर कर देते थे लैंडलॉर्ड्स का। जो ये सामंत थे ना यहाँ के, जो हमारे यहाँ के जैसे ज़मींदार थे ऐसे सामंत थे यहाँ, ये उनको जैसे वो मांगते भाई इस ज़मीन पे इतने रुपए हमें जो है वो चाहिए लगान, या इतने रुपए तुमने यहाँ से कमाए तो इतना हमें टैक्स के रूप में दो, तो ये उनका मर्डर कर देते थे। और 1905 आते आते तो बहुत नॉर्मल बात हो गई कि किसान इतने गुस्से में होते थे कि पता नहीं कब किसी बड़े लैंडलॉर्ड का ये मर्डर कर देंगे। तो देखो किसान भी दुखी हो रहे हैं यहाँ, किसान भी दुखी हो रहे हैं। और दूसरा हमने पढ़ा शहरों में रेलवे ट्रैक तो आ गए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी हो गया, गाँव से लोग भाग के शहरों में इस आस में चले भी गए कि हमें बड़ा अच्छा रहना खाना मिलेगा, जीवन सुधर जाएगा, लेकिन हालत क्या हुई मैंने आपको दिखा दिया। वहाँ पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह घंटे काम करना पड़ रहा है, वेजेस बहुत कम है, कंडीशंस इतनी खराब हैं कि ना परिवार ला सकते ना खुद लाइफ को एंजॉय कर पाते। यानी शहर का वो आदमी जो गांव से भागा था एक अच्छे जीवन की आस में, वो दुखी है, परेशान है।
वो फील कर रहा है कि मेरा शोषण हुआ और लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहा क्योंकि ऑप्शन नहीं है, कहाँ जाए, शोषण हो रहा है उसको पता भी है, लेकिन वहीं टिकना पड़ेगा क्योंकि दूसरा कोई रास्ता नहीं, कोई चारा नहीं है। भाई निकल जाएगा तो रोटी कहाँ से खाएगा, रोटी भी तो खानी है ना उसको, इसीलिए वो उन कंडीशंस में भी काम करने को मजबूर है। कोई उसके हक की आवाज़ उठाने वाला है ही नहीं, उसको समझ ही नहीं है कि मैं क्या करूँ। यहाँ किसान दुखी है क्योंकि सामंत और राजा और चर्च ज़मीन के मालिक बन के बैठे हैं और अपना अपनी पोजीशन की वजह से राजा के रूप में या चर्च के रूप में या सामंत के रूप में इन लोगों को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो सोचो यहाँ का मजदूर भी दुखी है, यहाँ का किसान भी दुखी है। कहाँ की बात हो रही है ये? रशिया की। ठीक है, तो अब क्या होगा, धीरे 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 करके, अच्छा जैसे इनके वर्कर्स में हमने देखा डिवीजन है स्किल्स के बेसिस पे, सबसे बढ़िया वर्कर कौन कहलाते हैं? एरिस्टोक्रेट, जो अपने आप को साहब मानते हैं, मेटल वर्कर्स जिसमें कि नॉलेज भी ज़्यादा चाहिए, स्किल भी ज़्यादा। ऐसे ही इनके फार्मर्स भी बटे हुए हैं। इनके फार्मर्स कैसे बटे हुए हैं? इनके फार्मर्स बटे हुए हैं जैसे आ, इकट्ठे ना हो पाने का एक बड़ा कारण बाद में यही बताया जाएगा, जो लेनिन कहेंगे कि यहाँ के फार्मर्स में ना डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है इसको जान लेते हैं। जैसे लेनिन कहते हैं आगे जाके कि फार्मर्स एक इसीलिए नहीं हो सकते क्योंकि फार्मर कुछ बहुत रिच हैं और कुछ बहुत गरीब हैं। जैसे रिच कौन है? जिसके पास अपनी ज़मीन है। मैंने क्या कहा, कुछ परसेंट किसानों के पास तो अपनी ज़मीन थी ना। गरीब कौन है? जो दूसरे की दी हुई ज़मीन पे खेती करता है और थोड़ा बहुत बेचारा बचाता है, उस मुनाफे को वो उसके घर दे आता है जिसकी वो ज़मीन है। तो ये लैंडलेस लेबर मान लो, और ये वो जिन जो कि ज़मींदार हैं या जो थोड़ा बढ़िया भूमि के ज़मीन के मालिक हैं। एक बात। दूसरी बात, कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी ज़मीन पर खुद खेती नहीं करते, जो अमीर हैं वो एम्प्लॉयर हैं, यानी वो दूसरे को काम देते हैं, दूसरे किसानों को। बड़ा किसान है वो छोटे किसानों को अपनी ज़मीन पे काम दे देता है, तो इस, उसकी पोजीशन उसकी अलग हो गई, उसके फ़ायदे अलग हैं, लैंडलेस लेबर के फ़ायदे अलग हैं। यानी इनमें भी डिवीजन है, फार्मर्स में भी यूनिटी नहीं है, इनके सुख साझे नहीं है, इनके दुख भी एक जैसे नहीं है। ये ऐसे ही हो गया, यानी कुछ ना कुछ डिवीजन है। चलिए ये आगे पढ़ेंगे दोबारा इस बात के ऊपर जब क्रांति पढ़ेंगे। अब आते हैं अगली बात पर। ये सब चीज़ें समझ में आ रही हैं कि किस तरह से उद्योगों में भी डिवीजन है, किस तरह से खेती में लोग परेशान हैं, दुखी हैं। यानी हर तरफ लोगों को फील हो रहा है कि हमारा शोषण हो रहा है, समाज वैसा नहीं है जिससे कि हम सबका फायदा हो। तो ऐसे में क्या होता है, ऐसे में कुछ पढ़े लिखे लोग पुराने लोगों की विचारधाराओं को पढ़ के प्रभावित होके और कुछ चेंज करने के लिए कदम उठाते हैं। ऐसे ही कदमों में अब रशिया में सोशलिज्म के लिए एक ज़मीन बन गई। तो यहाँ ना धीरे धीरे करके संगठन बनने लग गए। जैसे समाज में क्रांति एक दिन में नहीं आती, क्रांति कभी वो लोग नहीं कर सकते जो बटे हुए हैं या जिनको ऐसा लगता है कि हम सबके सुख अलग अलग हैं। क्रांति करने के लिए सबसे पहली ज़रूरत होती है एक ताकतवर संगठन की, और इस संगठन को बनाने वाला वो आदमी होना चाहिए जिसके पास विचार हो, जिसने दुनिया के इतिहासों को पढ़ा हो, जिसको पता हो कि संगठन में क्या कुछ नहीं होना चाहिए और संगठन में कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। संगठन बनाने के लिए इंसान के समझ का एक दायरा विकसित होना बहुत ज़रूरी है। कभी भी आप सोचते हैं ना समाज को, सोसाइटी को, सिस्टम को बदलना है और आप सोचते हैं कि बदलने के लिए बस हम इकट्ठे हो जाएं, इकट्ठे होने से काम नहीं चलता। इकट्ठे तो कोई भी हो जाए, लेकिन इकट्ठे हुए लोगों के पास एक एजेंडा होना चाहिए, उनकी एक चीज़ पर एकमत राय होनी चाहिए, उन सब के दुख एक जैसे होने चाहिए, सब लोगों का सुख एक चीज़ में होना चाहिए। उस कंडीशन में ये सुख का मतलब ऐसा नहीं कि पैसों से तोल देंगे। जैसे अगर किसान इकट्ठे थे तो किसानों के सबके साझे के दुख एक जैसे तो होते हैं। अब किसान है, पकी फसल के टाइम बारिश हो गई तो चाहे बड़ा किसान था छोटा, नुकसान तो दोनों का हुआ, बड़े का भी नुकसान हुआ छोटे का भी। तो इस तरह से जब इकट्ठे होते हैं ना तो आपके सुख आपके दुख जब कॉमन होंगे तब आपके संगठन में ताकत होगी। संगठन भीड़ से नहीं बनता अकेले, संगठन के पास वैचारिक शक्ति भी होनी चाहिए। संगठन को चलाने के लिए कोई बुद्धिमान आदमी होना चाहिए, और बुद्धिमान कौन होता है? जिसने दुनिया के इतिहासों को पढ़ के समझ हासिल की हो कि अगर वहां पे ऐसा हुआ तो क्या गलती की लोगों ने। अभी देखिए एक एग्जाम्पल लाइव से आपको देती हूँ। आप सब देख रहे हैं, जितने स्टूडेंट सुने हैं, आ, सुन रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, आरआरबी एनटीपीसी, आप सबको पता है कितना बड़ा एक आंदोलन बच्चों ने शुरू किया, लेकिन उस आंदोलन में कोई भी उसको ढंग से लीड नहीं कर पाया और वो डायरेक्शन से थोड़ा भटक गया। अब जिसने भी वो काम किया, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही कि वो स्टूडेंट थे या नहीं थे, मुझे भी नहीं पता, लेकिन रेलवे की कोच में आग लगाना बेहद शर्मनाक हरकत थी, चाहे किसी ने की। अब स्टूडेंट्स ने किया या नहीं किया ये तो बात ही नहीं है ना, बात तो ये है कि इस आंदोलन के दौर में स्टूडेंट्स का नाम लेके चाहे किसी ने भी करवाया या किसी भी घटिया आदमी ने वो काम किया, गलत किया, नाम सारा किस पे गया? स्टूडेंट्स पे। अब स्टूडेंट्स में बहुत ताकत होती है, लेकिन संगठन को अगर सही नेतृत्व ना मिले ना तो फिर वो एक बहुत बड़ी भीड़ है और उसका कभी अंजाम सही नहीं हो सकता। इसलिए कोई भी जब क्रांति करता है, इतिहास उठा के आप पढ़ के देखिए, तो सबसे पहले वो लोगों को इकट्ठे करता है, संगठित करता है। उन लोगों को वैचारिक तौर पे परिपक्व होना ज़रूरी है। जो लोग मैच्योर नहीं होते ना, वो क्रांति में हमेशा गलती करते हैं। तो क्रांति करना, एकदम से करना, ये कोई समझदारी नहीं होती। क्रांति के लिए पहले एक पृष्ठभूमि तैयार की जाती है, लोगों को उसके साथ जोड़ा जाता है, संगठन को मजबूत और ताकतवर बनाया जाता है, उनको एक डायरेक्शन दी जाती है, उस डायरेक्शन में वो लोग काम करते हैं। उन लोगों की समझ विकसित होती है कि क्या ठीक है क्या गलत, किस टाइम पे कौन सा निर्णय कैसे लिया जाता है, तब जाके देश में व्यवस्था में परिवर्तन आते हैं। इंस्टेंट चेंज जब आते हैं ना तो वो इंस्टेंट ही बैठ भी जाते हैं, फिर व्यवस्था नहीं बदलती है। वो दो चार दिन की इस तरह से बदलने से चीज़ें नहीं बदलती, सिस्टम नहीं बदलता। अब आप देखिए रशिया में कोई एक दिन में एकदम से बदलाव नहीं हुआ, लोगों को फील हो रहा है कि हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, हम परेशान हैं, हम दुखी हैं, लेकिन अभी इनके पास एक विचारधारा नहीं है। जब लोग दुखी होते हैं, वो शोषित फील करते हैं, तो वो धीरे धीरे ना ग्रुप्स बनाने लगते हैं, और उन ग्रुप्स में कोई दिमागदार पढ़े लिखे टाइप के लोग होते हैं जो उनके विचारों को एक एक प्लेटफॉर्म देते हैं, वो उनको शब्दों में बांधते हैं, उनको बताते हैं कि तुम्हारे साथ क्या गलत हो रहा है और तुम अब क्या कर सकते हो। तो इसलिए जब ये सब चल रहा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, रेलवे का विस्तार हो रहा है, उद्योग धंधे लग रहे हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रहा है, तो उस टाइम पर यहाँ कुछ संगठन बनने लग गए थे और ये संगठन कहीं ना कहीं आगे जाके एक पृष्ठभूमि तैयार करके दे देंगे। तभी 1905 और 1917 की बड़ी क्रांति हम देखेंगे रशिया में हुई। अब ये संगठन कैसे हैं? एक संगठन है जो मजदूरों के लिए मेन काम कर रहा है, क्योंकि मजदूर दुखी थे, काम के घंटे, परिस्थितियां, सोने को ढंग से नहीं मिलता, परिवार नहीं रख सकते, मतलब कितने बुरी हालत थी। और दूसरा संगठन बना जो किसके लिए काम करेगा? किसानों के लिए। दुखी तो किसान भी थे भैया, जमीन हमार पैदा हम कर रहे हैं, जमीन पे खेती हम कर रहे हैं, मेहनत हमारी, रात को जागना, ठंड में जागना, सब काम हमारे, लेकिन इसका असली मालिक कौन है? ये जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स हैं, या जो ये सामंत हैं, या जो राजा है, या फिर चर्च है। तो दोनों फील कर रहे हैं कि हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। दोनों के लिए संगठन बनेंगे। एक संगठन अपना नाम रखेगा सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी, ये किसानों की बात करेगा। ये अपना नाम क्या रखेंगे? सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी, क्रांतिकारी। तो क्रांति से जोड़ लो, किसान क्रांति, सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी। सोशलिस्ट मतलब जो समाजवाद की कल्पना को आगे बढ़ाएंगे। और ये अपना नाम क्या रखेंगे? इनका नाम थोड़ा बड़ा है, इस पार्टी के, ये जो पार्टी बनेगी नाम रखेगी रशियन सोशल डेमोक्रेटिक, यानी ये लोकतंत्र की भी बात करेगी, वर्कर्स पार्टी। जैसे जर्मन वर्कर्स पार्टी याद है तुम्हें, नाजीवाद से पहले सबसे पहले वो हिटलर बना था जर्मन वर्कर्स पार्टी, फिर उसने क्या किया था? Social democratic German workers party, और बाद में उसका नाम नाजी पार्टी कर दिया था। इसी तरह यहाँ Russian social democratic workers party ये बनेगी। ये किसके लिए काम करेगी? फैक्ट्री में परेशान हो रहे मजदूर के लिए। और किसानों के लिए कौन काम करेगी? दूसरी संस्था जिसका नाम है सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी। ये गांव में काम करेगी, ये शहर में काम करेगी, क्योंकि मजदूर शहर में होते हैं ज्यादातर और गांव में किसान होते हैं। ठीक है, अब देखो एक बहुत बड़े आदमी हैं जिनका नाम है Vladimir Lenin. Vladimir Vladimir Lenin. Lenin Karl Marx को फॉलो करते थे, यानी कार्ल मार्क्स के विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। लेनिन ने क्या कहा? लेनिन ने कहा, जैसे कुछ सोशलिस्ट जो थे ना, वो कह रहे थे कि देखना वर्ल्ड में सबसे पहले सोशलिज्म को जो फॉलो करेगा ना वो रशिया होगा, और रशिया में ये सोशलिस्ट जो रिवॉल्यूशन आएगी ये किसान लाएंगे। लेनिन ऐसा नहीं कह रहे हैं, कुछ समाजवादी कह रहे हैं कि सबसे पहले सोशलिज्म जो लाएंगे वो किसान लाएंगे। किसान क्यों लाएंगे? क्योंकि रशिया में ना बिना किसी किताब में पढ़े जो किसान थे उनमें एक बहुत अच्छा एक बहुत पहले से चला आ रहा था, किसानों में एक खास गुण था, ये बाकी सारे यूरोप में किसी देश में नहीं था किसानों में। पता है क्या करते थे ये, जैसे एक एरिया के किसान हैं, ये सब अपनी ज़मीन को इकट्ठे कर लेते थे। जैसे कार पूल होता है ना भाई, चार आदमी एक ही जगह जाते हैं, मान लो एक ही बिल्डिंग में चार परिवारों के चार आदमी, उनको एक ही जगह जाना है, एक ही जगह दफ्तर है, तो वो क्या करते हैं, रोज चार कार ले जाने से बढ़िया हफ्ते में एक हफ्ते एक अपनी कार ले जाए, चारों से बैठ के चले जाए, भाई चार आदमी आराम से बैठ सकते हैं। दूसरे हफ्ते दूसरा ले जाए, तीसरे हफ्ते तीसरा, चौथे हफ्ते चौथा, तो कितना बढ़िया है। एक आदमी की एक महीने में बस एक हफ्ते कार चली, जबकि गया वो बाईस पच्चीस दिन है। इसे बोलते हैं कार पूलिंग। तो यहाँ के किसान क्या करते थे, ये लैंड पूलिंग करते थे। ये अपने एक एरिया में सारी ज़मीनों को इकट्ठा कर लेते और उस ज़मीन को इकट्ठा करके कम्यून को सौंप देते, कम्यून को। और फिर कम्यून जो था ना वो जैसे मान लीजिए दस परिवारों ने ज़मीन इकट्ठी कर ली या पचास ने इकट्ठी कर ली, पूरी एक, एक पूरा एरिया की ज़मीन इकट्ठी हो गई। अब इस पे सब मिलके काम करेंगे और कम्यून जो होगा, कम्युनिटी मतलब कम्यून मतलब जो हेड मान लीजिए भाई हम में से किसी उसको हेड बना लिया अपने बीच में से ही, फिर वो डिवीजन करता था इंडिविजुअल नीड्स का, इंडिविजुअल फैमिली का ध्यान में रखते हुए, कि तुम्हारा बड़ा परिवार है, तुम इतने हिस्से पे खेती कर लो, तुम चार आदमी हो, तुम छोटे हिस्से पे खेती कर लो। और कितनी अच्छी बात है कि किसान ये नहीं सोचते थे कि मेरी ज़मीन ज़्यादा तो मैं ही ज़्यादा खाऊंगा, नहीं, वो अपनी लैंड को पूल कराने में इकट्ठे करवा के और फिर उसको डिवीजन करवा देते थे परिवार की ज़रूरत के अकॉर्डिंग। तो ये कहा जाता था, ऐसा मानना था बहुत लोगों का कि रशियन जो आ, किसान है ना, ये पैदाइशी सोशलिस्ट हैं, इनको कुदरत ने ही आ, पैदाइश के टाइम पे ही सोशलिस्ट बना रखा है कि भैया सबके आ, सब जो है खुश रहें, उत्पादन के साधन पे सबका हक हो। इन्होंने किसी किताब में नहीं पढ़ा, ये बहुत पहले से चला आ रहा था कि यहाँ के किसान अपना लैंड पूल करते और ज़मीन ज़रूरत के अनुसार फिर हिस्सेदारी निभा लेते उसमें। कितनी अच्छी बात थी। तो ये नेचुरल तरीके से अपने आप में सोशलिज्म का एक अच्छा एग्जाम्पल था। तो कुछ सोशलिस्ट बोले कि ये लोग तो नेचुरली सोशलिस्ट हैं, इसलिए देखना सबसे पहली क्रांति ये किसान लाएंगे। लेनिन ने कहा नहीं भैया, किसान नहीं ला पाएंगे, अगर क्रांति लाएंगे तो मजदूर लाएंगे। इनका क्या तर्क था, इन्होंने कहा किसानों में ना डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। डिफरेंस कैसे, जैसे कोई अमीर किसान, कोई गरीब किसान, किसी के पास एक खेत, किसी के पास दस, किसी के पास एक भी नहीं। कोई किसान खुद खेती करता है, कोई मजदूरों से करवाता है। तो किसानों के ना सुख और दुख साझे नहीं है कुछ चीज़ों में, ऐसा लेनिन का मानना था। इनका कहना था क्रांति लाएंगे तो मजदूर लाएंगे, और इसी कारण ये दो अलग दल बन गए थे। जो एक अभी मैंने पीछे लिखे थे ना दो नाम, देखो <clears throat> एक मजदूरों के लिए काम कर रहा है, एक किसानों के लिए। अब जो ये लेनिन है ना, ये बहुत बड़े लीडर बनेंगे और यहाँ जाके फिर संगठन दो हिस्सों में बढ़ जाएगा। एक का नाम है बोल्शेविक और एक का नाम है मेंशेविक।
अब ये बोल्शेविक क्या है? लेनिन का ऐसा मानना था कि जहाँ पे राजा बहुत ज़्यादा दबाने वाला हो प्रजा को, जैसा कि रशिया में भाई सार निकोलस द्वितीय अपनी तो चला रहा था, वो एक तरह से मान लीजिए निरंकुश राजा था, उसके सामने यहाँ पे कोई पार्लियामेंट नहीं थी, ये सुनता नहीं था किसी की, अपनी मर्जी चलाता था। जबकि इसकी टक्कर में अगर हम देखें तो दुनिया में पार्लियामेंट बन चुकी थी। फ्रांस ने जो वो कन्वेंशन बनाई थी अपनी, या जो नेशनल असेंबली बनाई थी, वो पार्लियामेंट ही तो थी उनकी। तो वहाँ तो 1789 में पार्लियामेंट बनने के ऊपर काम हुआ, 91 में उनका संविधान लिख दिया गया था। तो आप ये देखो, यहाँ पे 1900 के आसपास की बातें कर रही हूँ, लेकिन यहाँ सार निकोलस सेकंड आराम से राजा बन के बैठा है और अभी इनके देश में कोई पार्लियामेंट्री सिस्टम नहीं है, कोई ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है जिसको उसको फॉलो करना हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, व्लादिमीर लेनिन जैसे लोगों ने कहा कि इस देश में अगर हमें परिवर्तन लाना है तो हमें जो संगठन बनाना है ना, उसमें बहुत ज़्यादा सोच समझ के लोगों को लेना पड़ेगा और उस संगठन में ना क्वालिटी होनी चाहिए, क्वांटिटी नहीं कि दुनिया आ गई है, क्वालिटी होनी चाहिए और बहुत सोच समझ के प्लान्ड तरीके से काम करना पड़ेगा। ऐसी विचारधारा किसकी थी? बोल्शेविक्स की। तो इसमें क्वालिटी कि भाई लोग जो हों उनका एक स्तर हो, ऐसे नहीं कोई भी उठ के इसका मेंबर बन गया। जबकि जो मेंशेविक वाले थे इनका मानना था कि नहीं, नंबर ऑफ पीपल, जितने लोग आना चाहें वो सब इस संगठन के मेंबर बनते जाएं। तो इन्होंने मेन क्वांटिटी पर काम किया कि जितने लोग चाहें वो इसके मेंबर बन जाएं। किस दल के? मेंशेविक के। अब ये क्रांति की, ये मान लीजिए कि जो संगठन था उसके दो पार्ट हो गए, क्रांति आगे जाके होगी, एक बोल्शेविक और एक मेंशेविक। बोल्शेविक क्या कह रहे हैं कि पार्टी में यूनिटी होनी चाहिए, बहुत सोच समझ के लोगों को इसका मेंबर बनाना चाहिए। ये क्या कह रहे हैं, जो आना चाहता है आ जाओ, इसके मेंबर जिसको बनना है बन जाओ। तो अब दो तरह की पार्टी काम कर रही है, ठीक है। ये चल रहा था सारा कुछ कहाँ? रशिया में। इसके बाद एक टाइम आया 1905। ये पार्टियां कब बनी है? 1898 में पहले बनी थी मजदूरों वाली और 1900 में बन गई किसानों वाली। मैंने अभी आपको बताया 1890 तक यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं था, खेती थी। 1890 में यहाँ रेलवे का एक्सपेंशन हुआ जिसके चलते फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया। सोचो 1890 और 1898 तक यहाँ उद्योग धंधे खूब सारे लग गए थे। इसीलिए मजदूरों को एक्सप्लॉयटेशन से बचाने के लिए, उनके हकों की डिमांड के लिए क्या बन गई यहाँ? Russian social democratic workers party. एक बात 1898 में, और उसके दो साल के भीतर 1900 में सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी पार्टी बन गई किसानों के हक के लिए। यानी ये सब कुछ महज 10 से 15 साल में घटित हो रहा था। कौन से देश में? रशिया में। तो 1900 तक, 1890 में वो एक्सपेंशन था रेलवे का, 1900 तक दो तरह की पार्टी मजदूरों के लिए, किसानों के लिए काम कर रही है। और अब लोगों में धीरे धीरे आइडियाज आने लगे कि हमें अपने हक के लिए लड़ना चाहिए। अब इसके आगे देखें क्या हुआ। उन्नीस सौ चार एक भयानक साल था रशिया के लिए। क्यों? क्योंकि छोटे से जापान ने, रशिया और जापान का युद्ध हुआ था 1904 में, जिसमें छोटे से जापान ने रशिया को हरा दिया 1905 में, और ये साल रशिया के लिए बहुत बहुत नुकसान लाया। 1904 का ईयर, ये पूरा बड़ा था ना भाई, पनौती है, पूरा साल ही नुकसान देगा 1904 का। 1904 में पहली चीज क्या, जापान और रशिया की लड़ाई हुई, रूस और जापान का युद्ध, जिसमें इसकी हार हो जाएगी 1905 में जाके। एक बात, जब भी कभी युद्ध होता है ना तो हमेशा फाइनेंशियल नुकसान होता है देश का, पैसा तो जाएगा ही जाएगा, अर्थव्यवस्था डगमगाएगी, नुकसान में होगी, और उससे फिर उद्योग धंधे प्रभावित होंगे, खेती, हर चीज़ पे असर आता है। तो इसीलिए चीज़ों की कीमत बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, और चीज़ों की सप्लाई जो थी वो घट गई। डिमांड तो उतनी ही है भाई, डिमांड तो लोगों के खाना पहनना तो वही रहता है ना, डिमांड तो उतनी है, सप्लाई घट गई तो इससे क्या होगा, कीमतें बढ़ गई। अब कीमतें बढ़ गई तो लोग बड़े दुखी हैं, परेशान हैं, चारों तरफ जो है बड़ा बुरा सा हाल है, लोग दुखी हैं, परेशान हैं। और इसी टाइम पर एक तो गड़बड़ ये रही, आ, इस सब के दौर में धीरे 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 करके कुछ लोग और विचार दे रहे हैं। उदारवादी याद है आपको, जो लिबरल्स थे, लिबरल्स ने एक बड़ा अच्छा काम किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा भाई देश की स्थिति बड़ी खराब है। लिबरल जो मैंने पहली क्लास में पढ़ाया था आपको, इससे पिछली वाली में, लिबरल्स वो थे जो कहते थे सब रिलीजन सेम है और एक रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, चुनी हुई संसद आ, काम करे, कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, जुडिशरी होनी चाहिए, अच्छी बातें करती थी ना। बस वो औरतों के अधिकार और गरीबों के अधिकारों के प्रति सचेत नहीं थी, बाकी सब उसमें अच्छा था। तो अब यहाँ पे इस देश में लिबरल जो विचारधारा के लोग थे, जिनको आप कहते हैं उदारवादी, इन्होंने एक बड़ा अच्छा काम किया। क्या किया इन्होंने, पूरे देश में जो अलग-अलग संगठन थे ना, उन सबको इकट्ठे कर लिया। अलग-अलग संगठन किस-किस के थे यहाँ? मजदूरों का संगठन अलग था जो सोशल डेमोक्रेटिक वाले थे, और किसानों का संगठन अलग था, सोशल रिवोल्यूशनरी। तो इस तरह करके उन्होंने उसको, उसको सारे किसानों को, सारे मजदूरों को, सबको एक प्लेटफॉर्म दे दिया। किसने किया ये काम? लिबरल्स ने, उदारवादियों ने। और अब जब सबको एक प्लेटफॉर्म मिल गया तो धीरे-धीरे करके सब लोगों को लगने लगा यार हम लोगों को व्यवस्था बदलनी चाहिए, ये जो सिस्टम है हमारे देश का ये गलत है, क्योंकि इसमें किसान भी दुखी हैं, मजदूर भी दुखी हैं, सब लोग दुखी थे। तो सब लोग एक तरह से राजा के प्रति नफरत से भरने लग गए थे धीरे-धीरे। और इन सबको प्लेटफॉर्म किसने दे दिया था? इस टाइम के उदारवादियों ने। ठीक है, अब जब ये हुआ ना तो ये बड़े समझदार थे। मैंने आपको पॉइंट बताया, उदारवादी सब धर्मों को बराबरी पे रखते हैं, इनका सबसे बेस्ट पॉइंट ये है। तो उदारवादियों ने जब सबको इकट्ठा किया तो उस टाइम के जो यहाँ पे मुस्लिम रिफॉर्मर्स थे ना, शुरू में मैंने कहा यहाँ मुस्लिम भी थे, बुद्ध भी थे, कैथोलिक्स भी थे, प्रोटेस्टेंट भी थे, इन्होंने बड़ी समझदारी से सबको एक कर दिया। इन्होंने जो मुस्लिम रिफॉर्मर्स थे इनको भी अपने साथ कर लिया, जो यहाँ पे नेशनलिस्ट थे इनको भी अपने साथ जोड़ लिया, मजदूरों को भी साथ ले लिया, किसानों को भी साथ ले लिया, सोशलिस्ट रिवोल्यूशनरी पार्टी अपने साथ कर ली, सोशल डेमोक्रेटिक वर्कर्स पार्टी, यानी सबको एक साथ लेके एक बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म बना लिया। किसने किया ये काम? लिबरल्स ने। और इसका फायदा क्या हुआ? अब सब इकट्ठे हैं और इकट्ठे हैं और उनको अकल आ गई है, तो फिर आप मान के चलो कि अब देश बदलेगा। तो इस दौर में आ, क्या होता है धीरे धीरे करके, और मैंने आपको बताया भाई देश की हालत ख़राब हुई, 1904 बड़ा आ, एक अनलकी सा साल था, लड़ाई झगड़े, वॉर, पैसा खत्म हो गया, चीज़ों की कीमतें बढ़ गई और लोगों की जो सैलरी थी उसमें लोगों का पूरा ज़िंदगी मतलब लाइफ काटना बड़ा मुश्किल नज़र आने लगा। इस आ, कुछ खेती भी बर्बाद हो गई 1904 में ना, बैड हार्वेस्ट रहा। तो इसके बाद क्या हुआ, इससे एक चीज़ हो गई कि धीरे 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 लोगों में एकता दिखाई देने लग गई, क्योंकि सब लोग बुरे दौर से गुजर रहे थे, सबका शोषण हो रहा था, तो लोगों में एकता आ गई और लोग धीरे धीरे करके संगठनों के मेंबर बनने लग गए, कोई ना कोई ग्रुप, कोई ना कोई संगठन ज्वाइन करने लग गए, क्योंकि तभी देश में परिवर्तन संभव था जब आप किसी संगठन में बड़ी संख्या में जुड़ जाएंगे। तो धीरे धीरे करके लोग जब संगठन में शामिल होने लग गए, और कहते हैं कुछ ही दिनों में ना, कुछ ही सालों में सब कुछ विद इन फिफ्टीन ट्वेंटी ईयर हो गया। बहुत सारी बड़ी आबादी जो थोड़े पढ़े लिखे या ठीक ठाक से थे, जिनको लग रहा था कि भाई गलत हो रहा है हम सबके साथ, वो अलग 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 ग्रुप्स में इकट्ठे होके और एक एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ गए सब लोग। उनको कौन ले आए? लिबरल्स। अब इस एकता का फायदा ये हुआ कि आ, कहीं पे एक आयरन वर्क्स, एक कोई फैक्ट्री थी, लोहे का काम करते थे वहाँ, बड़ी फैक्ट्री थी आयरन वर्क्स। इसमें से चार मजदूर निकाल दिए, चार मजदूरों को, वो कुछ बात कर रहे होंगे अपने हक की, तो उनको निकाल दिया। मालिक को लगा चार मजदूरों के निकलने से क्या फर्क पड़ना है, लेकिन ये चार मजदूर एक संगठन के मेंबर थे और संगठन में जाके जब पता चला कि हमारे चार मजदूर निकाल दिए, तो वो जो सारा कई सालों का गुस्सा था ना, वो अब बाहर आएगा। और कहते हैं विद इन फ्यू डेज पूरे यूएस रशिया में एक लाख दस हजार लोग कुछ दिनों के अंदर सड़कों पर उतर आए। इन सब ने स्ट्राइक कर दी, सारी फैक्ट्रियां बंद करवा दी। एक लाख दस हजार तो बहुत बड़ी आबादी होती है ना, सड़कों पे आ जाए तो फैक्ट्रियां बंद करवा दी गई। और इतने सारे लोग जब सड़कों पे आ गए तो आप खुद देखो कि सिस्टम में कहीं ना कहीं हलचल पैदा होगी। चार लोगों के निकालने के बदले देखो कितने लोग जो हैं वो सड़कों पर उतर आए और इन लोगों ने स्ट्राइक्स कर दी। और अब स्ट्राइक का फायदा पता है क्या हुआ, इन लोगों ने अपनी डिमांड रख दी। उन्होंने कहा अब हम काम पे तब जाएंगे, ये काम तब चालू होंगे जब तीन कंडीशन रखी इन्होंने। पहला, हम सब की वेजेस बढ़ाई जाएं, जितने रुपए तुम देते हो ना, हमसे इतने इतने घंटे काम करवाते हो, अब हम इतने में काम नहीं करेंगे, अब काम तब करेंगे जब हमारी तनख्वाह बढ़ जाएंगी। पहला ऑप्शन इन्होंने डिमांड, क्योंकि सोलह घंटे काम करते थे ना एक दिन में, जितना आज आप काम करते हैं ना, आठ घंटे का काम होता है, आठ से दस घंटे का, तो आप सोचो उससे दुगना काम करना, तो बहुत काम करते थे। वेजेस बढ़ाओ हमारी, पहली डिमांड। दूसरी, हमारे जो वर्किंग आवर्स है ना, काम के घंटे, इनको कम करो, हद से ज़्यादा घंटे तुम सोलह सोलह घंटे हमसे काम लेते हो, इनको कम करो, इनको आठ से दस घंटे पे लेके आओ। तीसरा, हमारी जो वर्किंग कंडीशंस हैं, जिन परिस्थितियों में हम काम करते हैं ना, वहाँ लाइट है, ना टॉयलेट, ना पानी की सुविधा, कोई खाने पीने कुछ सुविधा नहीं है, हमारी परिस्थितियों में सुधार करो। यानी ये होता है कि भैया बहती गंगा में हाथ धो लेना। चार लोगों को निकाला था, उनको क्या पता था चार से ये कब एक लाख दस हजार स्ट्राइक कर देंगे और फिर हमें इनकी बात माननी पड़ेगी। दुनिया सड़कों पर उतर आई थी। अब फैक्ट्री के जो ओनर्स थे वो फंस जाएंगे। अच्छा, इसमें एक चीज़ और हुई, जब ये सब चल रहा था ना, इस टाइम पर एक पादरी था, फादर गेपॉन, प्रीस्ट, तो एक, एक बड़ा आदमी, यानी फादर गेपॉन।
इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बहुत बड़ी भीड़ को लिया और उन्होंने कहा चलो भाई राजा के महल के बाहर चलते हैं, क्योंकि यहाँ तो हमारी कोई सुनेगा नहीं, हम यहाँ क्रांति के नारे लगाएंगे, बदलाव के, तो कोई सुनेगा नहीं। राजा के घर के बाहर, राजा के घर का नाम द विंटर पैलेस, बहुत बड़ा आलीशान घर था, महल था पूरा। तो फादर गैपॉन एक बहुत बड़ी भीड़ को लेके और राजमहल द विंटर पैलेस के बाहर पहुंच गए। अब यहाँ जाके लोगों ने नारे लगाने शुरू किए। उनके पास कोई बम, गोले, हथियार, तलवार कुछ नहीं था, खाली हाथ एक बहुत बड़ी भीड़ थी जो अपने अधिकारों की डिमांड कर रही थी, क्योंकि 1904 में फसलें बर्बाद हो गई थी, युद्ध में बहुत नुकसान हुआ था, लोगों के पेट भरने के पैसे नहीं मिल रहे थे, कीमतें बहुत बढ़ गई थी। पेट भरना भी जब मुश्किल होगा तो आदमी क्या करेगा, सड़क पे तो उतरेगा ना। अब सड़क पे उतरेगा तो कोई देख नहीं रहा, तो क्या करेगा, जो राजा है जिसके हाथ में सारी पावर है उसके घर के बाहर जाएगा। भाई कोई नहीं सुन रहा तो तू सुन ले। अब वो राजा के घर के बाहर, महल के बाहर पहुंचे तो राजा का क्या लगता था, राजा उस टाइम वैसे भी निरंकुश था, उसके ऊपर ना पार्लियामेंट ना कुछ था। उसने तुरंत कह दिया भाई फायर करो, और भगदड़ होती है तो होने दो, मरते हैं तो मरने दो, डर इनमें बैठा दो। तो यहाँ पे फौज खड़ी थी, उन्होंने इस भीड़ पर जिसके पास कुछ हथियार ही नहीं है ना, कोई जगह ही नहीं, कहाँ भागेंगे, खुली सड़क है, राजमहल के सामने तो वैसे भी बड़े बड़े राजमार्ग होते थे। उन्होंने यहाँ फायरिंग शुरू कर दी और इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया था जिसके लिए एक को भी मारा जाता, लेकिन इन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की और उस भगदड़ में जैसे फायरिंग हुई तो सब भागेंगे, भैया कौन मरेगा, सौ लोग प्लस गोली खा के मर गए, मतलब वहाँ गोली लगी और मर गए, इंस्टेंट मौत। 300 से ज़्यादा लोगों के हाथ पैर में गोली लगी जो कि काटने पड़े, मतलब वुंडेड रहे, वो जख्मी हो गए। 400 लोग जिनकी कोई गलती नहीं, वो बेचारे सिर्फ अपने हक की डिमांड करने आए हैं और ये कहने आए हैं कि भाई हमारी स्थिति थोड़ी सुधार दो, क्योंकि इस देश में पैसा जो है वो मुट्ठी भर लोग लेके बैठ गए हैं, काम हम भी करते हैं, चाहे हम किसान हैं, मजदूर हैं, हमें भी अपनी ज़िंदगी ढंग से जीने का हक है। 400 लोगों को नुकसान पहुंचा है, 100 तो मर गए, 100 प्लस, 300 प्लस जख्मी हो गए। अब आप देखो कितना गुस्सा लोगों के अंदर आएगा। और यहाँ से 1905 की क्रांति की शुरुआत है। जिस दिन ये भीड़ फादर गैपॉन के साथ गई थी ना, इस दिन संडे था, क्योंकि मजदूरों की छुट्टी संडे को ही होती थी, तो मजदूर इकट्ठे होकर संडे को ही जा सकते थे, बाकी दिन तो उनको सोलह-सोलह घंटे काम करना है, कहाँ से जाएंगे। और इसको इतिहास में नाम दिया गया ब्लडी संडे। ब्लडी संडे क्यों कहते हैं? क्योंकि बिना बात सड़कों पे संडे के दिन खून बहा दिया था। किसने? यहाँ के राजा के आदेश पर, सार निकोलस सेकंड के आदेश पर लोगों को इस तरह से, मजदूरों को दिन दहाड़े गोलियों से भून दिया गया। गलती क्या? अपने हक की डिमांड कर रहे हैं और जाके जब कोई भी नहीं सुन रहा तो राजमहल के बाहर अपनी डिमांड करेंगे, क्योंकि किससे कहें भाई, जो सबसे बड़ा होगा उसी से कहा जाएगा। यहाँ से क्रांति शुरू हुई और फिर क्रांति 1905 में कई सीरीज, मतलब कई घटनाएं घटित हुई, जिस कारण क्रांति चली गई, चलती गई, चलती गई, चलती गई। अब राजा को थोड़ा सा ना फील हुआ कि यार इतने लोग सड़कों पे हैं, अगर ढंग से चीज़ों को किया जाए ना तो बड़े से बड़ा सिस्टम बदल सकता है, चाहे कोई कितना ही बड़ा सार निकोलस द्वितीय था, लेकिन अंदर से था तो इंसान ही ना। जब इतने लोग सड़कों पे आते हैं और उनको मरवा दिया जाता है तो एक मन में डर आता है कि कहीं कल को ये एक लाख दस हज़ार दस लाख बन गए तो हम कैसे रोकेंगे, क्योंकि पुलिस भी फिर इतना थोड़ी काम कर पाएगी, इतना कंट्रोल नहीं होता, इतनी बड़ी भीड़ को थोड़ी कंट्रोल करने के लिए पुलिस या सेना होती है।
तो निकोलस को लगा कि अब मुझे थोड़ा सा इनके अकॉर्डिंग झुक जाना चाहिए, जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ झुक जाना चाहिए। तो सार निकोलस सेकंड ने क्या कहा कि ठीक है भैया, तुम्हारी बात मान ली, तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हारे रिप्रेजेंटेटिव हो ना भाई, तुम्हें लगता है मैं निरंकुश हूँ तो ठीक है पार्लियामेंट बनवा लेते हैं। और यहाँ पे पार्लियामेंट बनाने की शुरुआत हो गई। ये खुद करवाई है अभी राजा ने उनकी बात, उनकी कंडीशन देख के। पार्लियामेंट को यहाँ कहते हैं ड्यूमा। तो रशिया में पहली बार ड्यूमा का गठन किया गया, इनकी पार्लियामेंट का फर्स्ट ड्यूमा। राजा बड़ा चालाक है, राजा को पता है इनको कैसे इनके इमोशंस के साथ खेलना है, बना ली ड्यूमा, सब शांत हो गए। इस ड्यूमा को विद इन 75 डेज रिजॉल्व कर दिया, डिसमिस कर दिया, 75 दिनों में खत्म कर दी ड्यूमा। अब लोगों को उसको लगा फिर कहीं क्रांति ना कर दें, थोड़ा दिखावट कुछ दिन और खींचनी है, दोबारा से री इलेक्ट करवाई ड्यूमा। और इस ड्यूमा को जो अगली बनी थी सेकेंड ड्यूमा, इसको 3 महीने के अंदर, 3 मंथ्स के अंदर खत्म कर दिया, इसको 75 दिन। अब तीसरी ड्यूमा जब बनाई ना, तो उसमें ऐसा परिवर्तन किया कि अब लिबरल्स, रेडिकल्स या जो इस तरह के लोग थे ना, ये संगठन वंगठन वाले, इनको ना लाया जाए। इस तरह से तोड़ा मरोड़ा नियमों को कि जो थर्ड ड्यूमा बनाई इस सार निकोलस सेकंड ने, उसमें सारे के सारे लोग अपने थे। जो कंजर्वेटिव्स थे ना, कंजर्वेटिव्स मैंने क्या बताया, जो कंजर्वेटिव पुराने भैया जो चल रहा है वही ठीक है, ज़्यादा बदलाव की हमें ज़रूरत नहीं है, बदलेंगे तो ग्रेजुअली बदलेंगे। इन लोगों से भर ली ड्यूमा। यानी अब ड्यूमा तो है, लोग कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि कहेगा देखो ये रही संसद, किस लिए लड़ रहे हो तुम। तो संसद तो बना दी, लेकिन पहली को भंग कर दिया 75 दिन में, दूसरी को भंग कर दिया 3 महीने में, और तीसरी में सारे अपने खासे आदमी भर लिए। अब जनता बेचारी फिर से बेवकूफ़ बन गई और अब शांति से लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। करना तो चाहेंगे लेकिन अब 1905 के बाद वो कुछ खास नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दिखावटी क्या बन गई है, ड्यूमा। और बड़ी चालाकी से सार निकोलस द्वितीय पता है क्या कहेगा, जितने ये संगठन हैं ये सब इलीगल हैं, क्योंकि अब लोगों की संगठन की ज़रूरत नहीं है, हमने ड्यूमा बना ली, अब ये सब संगठन बंद करवा दो। और वो जितनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करते थे ना, इकट्ठे होके क्या क्या करते थे, इन सबको उसने बैन करवा दिया। तो बड़ी चालाकी से लोगों के गुस्से को निकलने से रोकने के लिए ड्यूमा बनवा दी, और फिर ड्यूमा में अपने आदमी भर दिए और कहा कि अब जितने संगठन ये फालतू के बने हुए हैं, कोई ये सोशलिस्ट रिवोल्यूशनरी हैं, कोई ये सोशल डेमोक्रेटिक हैं, या और भी बहुत सारे यूनियन ऑफ यूनियंस बना लिए, ये सब इलीगल है। अब सब लोगों को ऐसा लगा था कि ठीक है भाई ड्यूमा बन गया, अब तो हमारे हक की बात कर ही देगी। सब लोग फिर से थोड़े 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 से शांत दिखाई दिए, लेकिन ये शांति कुछ ही साल टिकेगी, क्योंकि जब ये लोग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हारेंगे और सार की गलती लोगों को नजर आने लगेगी कि इसने कुछ नहीं किया, इसने हमें बेवकूफ़ बनाया बस ये ड्यूमा बनवा के, तो फिर लोग दोबारा से भड़केंगे। और 1917।
में ऐसा बवाल आएगा कि उसको कोई भी रोक नहीं पाएगा और वो होगी असली क्रांति, जिसमें रशिया में पूरी तरह से सार निकोलस द्वितीय का खात्मा हो जाएगा और यहाँ सोशलिज्म की धारणा पूर्ण रूप से दिखाई देने लगेगी। तो russian revolution की शुरुआत यहाँ तक है कि भाई किस तरह से एक उपजाऊ पृष्ठभूमि तैयार हो गई। और फिर 1905 के बाद यहाँ सारे संगठन, एक बात मैं और बता दूं आपको, संगठन मरते नहीं हैं, संगठन कुछ टाइम के लिए लुप्त हो जाते हैं। जब उसने कहा ना भाई संगठन खत्म हो जाएंगे, इलीगल हैं, संगठन फिर भी छिप के काम करते रहेंगे, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जिन्हें पता है कि राजा आज से 10 साल बाद भी तो गड़बड़ कर सकता है और राजा का क्या भरोसा। तो जिन लोगों को समझ थी कि नहीं संगठन मरने नहीं चाहिए, उन्होंने अंडरग्राउंड होके संगठनों को जिंदा रखा, लोगों के बीच में जाते रहे, अखबार निकालते रहे, लोगों में यूनिटी की भावना कि तुम सब एक हो, तुम्हारे हक एक हैं, ये सब लोगों में जगाए रखा। और इसीलिए 1905 के बाद चाहे ड्यूमा बन गई थी, लेकिन लोगों के मन में था कि राजा गड़बड़ कर सकता है, और इसीलिए 1917 आते आते लोगों को लगेगा कि हमें अब दोबारा से इकट्ठे होकर राजा के खिलाफ प्रदर्शन करने पड़ेंगे और क्रांति करनी पड़ेगी। और फिर एक पूरी सीरीज लोग चलाएंगे जिसमें मजदूर भी शामिल होंगे, किसान भी शामिल होंगे, और पूरी व्यवस्था को खत्म करके नई व्यवस्था का जन्म होगा रशिया में। ठीक है, चलिए आज हमने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा कि किस तरह से 1905 तक की कहानी आई, कहाँ तो 85% लोग सिर्फ खेती में इन्वॉल्व थे, कहाँ 1900 आते आते कैसे वहाँ ट्रेन्स का जाल बिछ गया, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज आ गई, फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो गया, और कैसे मजदूर धीरे धीरे करके किसान जो थे या जो लैंडलेस लेबर था वो उठ उठ के शहरों में आए, और सिर्फ दो शहरों से कैसे पॉकेट्स बढ़ती चली गई, लेकिन वहाँ उठ के आने के बाद भी उन्हें वो जीवन नहीं मिला जिसकी आस में वो लैंडलेस लेबर गाँव से भागे थे। और धीरे धीरे करके उनकी स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई, काम के घंटे बहुत ज़्यादा थे, परिस्थितियाँ अच्छी नहीं थी, वेजेस बहुत कम थी, जिस कारण से फिर वहाँ ग्रुप्स बन गए और उनके संगठन बन गए। ऐसे ही संगठन गाँव में भी बने, क्योंकि गाँव में बेशक लोग खेती करते थे लेकिन ज़मीनों पर हक था चर्च का या क्राउन का या नोबिलिटी का। और धीरे धीरे करके इस तरह के संगठनों को एक कर दिया था उदारवादियों ने। फिर उन संगठनों को एक करके उसमें जो ये मुस्लिम रिफॉर्मर्स थे, जेडाडिस्ट, इनको भी जोड़ लिया, नेशनलिस्ट को भी जोड़ लिया। और इस तरह राजा ने देखा भैया सब मेरे खिलाफ हैं, तो तुरंत मैं ड्यूमा के लिए मान गया। लेकिन ये भी राजा की चालाकी थी, क्योंकि ड्यूमा वन तो उसने पचहत्तर दिन में खत्म कर दी, ड्यूमा सेकंड को उसने तीन महीने में, और ड्यूमा थर्ड तक उसने लॉज बदल बदल के सारे आदमी अपने बैठा लिए। 1905 के बाद उसने कह दिया सब कुछ इलीगल है, और लोगों को लगा ठीक है भाई ड्यूमा बन गए, अब क्या जरूरत है। लेकिन संगठन फिर भी अंडरग्राउंड रह के भी काम करेंगे, और फिर इसका रूप आपको सामने दिखाई पड़ेगा कल की क्लास में। चलिए आज हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत टफ टॉपिक पढ़ लिया। ये बहुत टफ लगता है जब इसको किताब से पढ़ते हैं और सच में समझ में नहीं आता एक बार पढ़ने पे, पर अगर आपने कहानी सुन ली है, अब आप N C E R T class ninth की किताब उठा के जब पढ़ेंगे, सेकेंड चैप्टर है नेशनलिज्म इन यूरोप और russian revolution, तो आप देखिएगा कितनी आसान है कहानी, फिर आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। कल हम पढ़ेंगे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में रशिया की पोजीशन क्या थी, क्योंकि उससे ही प्रभावित होगी यहाँ की 1917 की क्रांति। और फिर पढ़ेंगे किस तरह से यहाँ फरवरी में क्रांति हुई, राजशाही तंत्र का खात्मा हुआ और फिर उस क्रांति के बाद अक्टूबर में फिर से क्रांति हुई और व्यवस्था फिर से बदली। चलिए आज के लिए इतना ही। चलते चलते मैं आपको आईसीएस होमवर्क ऐप के बारे में बता दूं। ये हमारा एप्लीकेशन है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> इस पे सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की क्लासेस दी जाती हैं। वन ईयर की फ़ी इस पे फ़िलहाल है थ्री थाउजेंड रुपीज़। इसमें एक साल में आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, जिसमें एसएससी, एचएसएससी, राजस्थान के सभी एग्जाम्स या हरियाणा के, यूपी के, बिहार के, छत्तीसगढ़ के, एमपी के सारे एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है। ठीक है, सभी गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कराते हैं इसमें। और इसमें आप दो नंबर्स हैं जिन पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, नब्बे तिरपन सौ बीस चालीस, दूसरा नंबर है अट्ठानवे बारह सौ छियानवे छियानवे। कॉम्पिटिटिव पेपर की तैयारी हर किसी को करनी पड़ती है, बिना तैयारी के कभी कोई नहीं लगता। तैयारी के लिए आपको साल मिनिमम लगेगा, इतना मान के चलो। कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अब आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा आबादी बढ़ गई है जो पेपर भरती है, लेकिन उनमें से पढ़ते फिर भी कम ही लोग हैं। उन पढ़ने वालों में आपको टॉपर्स में आना पड़ेगा, तब बात बनेगी। सेल्फ स्टडी करनी ही पड़ती है हर किसी को, लेकिन एक गाइडेंस अगर हो आपके पास, उसके बाद आप सेल्फ स्टडी खुद भी रोज़ की करते हैं तो आपकी नौकरी पक्का मिलेगी आपको। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि किसी टीचर के बस बता सुनने मात्र से मुझे नौकरी मिलेगी, नहीं मिलेगी। आपको मेहनत करनी पड़ेगी, किताबें उठा के पढ़नी पड़ेंगी, आपको बार बार टेस्ट दे के देखना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा और फिर उसके एमसीक्यूज करने पड़ेंगे। तो इसलिए खूब पढ़ना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। एक दौर होता है जब आदमी अपनी लाइफ को सेट कर सकता है। जितने लोग अट्ठारह से सत्ताईस के बीच में है ना, वो अपनी लाइफ के गोल्डन स्टेज को जी रहे हैं। इस टाइम की गई मेहनत तुम्हारी पूरी आगे आने वाली ज़िंदगी को आसान बना देगी। ये पढ़ाई भी एक स्किल है और स्किल में ना प्रैक्टिस जितनी होगी उतनी वो बढ़िया बनती जाएगी। तो इसलिए खूब पढ़ा करो। जितनी ज़्यादा बार चीज़ों को पढ़ लोगे, जितना हाथ से चीज़ों को खुद लिख लोगे या जितने क्वेश्चंस को बार बार सॉल्व करोगे, वो दिमाग में पक्के होते जाएंगे और वो इतने पक्के हो जाएंगे कि फिर जैसे ही क्वेश्चन दिखेगा तुम तुरंत से टिक मार्क कर पाओगे। अपने ऊपर काम हर किसी ने किया है, चाहे मैं हूँ, चाहे कोई भी टीचर है या तुम्हारे सामने जो भी रोल मॉडल है। किसी एक को अपना रोल मॉडल बनाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप उस जैसा बनने के लिए फिर अच्छे काम करने लगते हैं। तो लाइफ में कोई एक जो आपको लगता हो कि सक्सेसफुल इंसान है, उसको अपना रोल मॉडल बना लीजिए। आपके आसपास बहुत सारे लोग ऐसे एग्जाम्पल हैं और फिर ये देखिए कि उन्होंने जीवन में वो कैसे हासिल किया। सबने मेहनत की है। जो लोग आपको आज चमकते दिखाई देते हैं ना, उन्होंने पता नहीं कितनी काली रातों में अपने ऊपर काम किया है। न जाने कितने लोग हैं जो लैंप की रोशनी में भी पढ़ पढ़ के आगे बढ़े हैं। तो हमारे टाइम पे भी, मेरे टाइम पे इन्वर्टर नहीं था जब मैं स्कूल में थी। मुझे ध्यान है आज भी हम लैंप की रोशनी में पढ़ते थे, लैंप जला के रात में और पढ़ा करते थे। तो बहुत सारे टीचर्स हैं जो अब फोर्टीज़ की एज में होंगे या थर्टी फाइव प्लस हैं, उन सबको ये बात पता है कि लैंप की रोशनी में पढ़ा जाता था। आज शुक्र मनाइए कितनी सारी सुविधाएं हैं। हमारे टाइम पर सुविधाएं इतनी नहीं थी, तब भी मेहनत करते थे लोग। उससे पहले भी मेहनत हमारे पेरेंट्स के टाइम में और कम थी, आज तो सुविधाएं घर घर पहुंच गए, आपके फ़ोन में टीचर है। आप ये देखिए कितना लकी हैं जो स्टूडेंट सच में पढ़ना चाहते हैं, आपके अकॉर्डिंग टीचर पढ़ा रहा है। हमारे टाइम में ऐसा थोड़ी था, टीचर के मुंह से निकल गई जो चीज़ वो गई, अब हम कहाँ ढूंढते फिरे। आज आपके पास सुविधा है, आप बैक करके टीचर को पचास बार सुन लो, एक क्वेश्चन करने का तरीका आप सौ बार देख लो, भूल गए फिर देख लो, भूल गए फिर देख लो। ये सुविधाएं, इस चीज़ का यूज़ करो। और अब भी अगर आप नहीं पढ़ सकते ना तो फिर तो बहुत मुश्किल है भाई। इतनी सारी चीज़ें हैं आज, इतनी सुविधाएं हैं, अब ये बहाना भर रह गया कि जी मैं गरीब हूँ। गरीब हैं लेकिन अब इतनी ज़्यादा सुविधाएं भी तो हैं ना सस्ते में। एक दौर था जब चीज़ें थी ही नहीं, सुविधाएं थी ही नहीं, तब पढ़ना कितना मुश्किल था, दुनिया तो तब भी पढ़ती थी। तो इसलिए बहाने छोड़ के कि गरीबी है जी, ये है वो है, अपनी लाइफ को सेट कैसे करना है, जो आपको मिल गया वो आपका लक था। आप जिस परिवार में पैदा हो गए, जो माँ बाप आपको मिले, जो भाई बहन, उसको आप बदल नहीं सकते। आप बदल सकते हैं आपका खुद का जीवन, और उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करोगे तो लाइफ बदलेगी, अदरवाइज सब बहाने हैं। मेरा परिवार अच्छा नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है, मुझे टीचर्स अच्छे नहीं मिले, ये सब बकवास है, सब बहाने हैं। आपका परिवार जैसा भी है, अगर आपके पास फ़ोन है तो इसका मतलब आप पढ़ सकते हैं। अब कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो ये बहाना मारे। अपने मन से आप जानते हैं कि अब अगर आप नहीं पढ़ रहे तो इसमें आपकी खुद की गलती है। खूब पढ़ो, खूब लिखो, मेहनत करो, खुश रहो। अपनी एनर्जी को दूसरे से चिढ़ने की बजाय, ईर्ष्या की बजाय पॉजिटिव डायरेक्शन में ले जाओ। जितना पढ़ोगे, जितनी मेहनत करोगे, उतना ही फल मिलेगा। ज़्यादा पढ़ोगे नौकरी मिल जाएगी, नहीं पढ़ोगे, टाइम पास करोगे तो फिर आगे जाके टाइम को बिताना बड़ा मुश्किल पड़ जाएगा। ज़िंदगी काटने के लिए नहीं मिली है, ज़िंदगी जीने के लिए मिली है। और ज़िंदगी जीने के लिए एक बेसिक शर्त है कि आपके पास कमाई का साधन हो, या तो आप बहुत रिच हो, और अगर आप रिच नहीं हैं, आप एवरेज से परिवार से हैं, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और शायद मेहनत किए बिना मैंने तो आज तक कोई देखा नहीं जो ज़िंदगी में कामयाब हुआ हो। ठीक है, तो यही कहूँगी, खुश रहो, पढ़ते रहो। आज के लिए इतना ही। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में आता है socialism in Europe and Russian revolution. कहानी की तरह समझा दिया, इसको पढ़ लेना अपने आप, नोट्स तैयार कर लेना, फिर आपको ये बहुत आसान दिखेगा। Thank you, good night.